सब्सक्राइब करें माई आर्ट चैनल को और बैल के आइकन को दबाना ना भूलें जिससे आपको हर नए वीडियो की जानकारी मिलती रहें इस वीडियो में मैं आपको आज कुछ ऐसे टिफ्स बताने वाले हूँ जिससे आप आसानी से सिलाई सीख सकते हैं और अपनी सिलाई में बहुत ज़्यादा फिनिसिंग ला सकते हैं तो आप इस पूरी वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिए आपको सारी बातें समझ आ जाएगी सिलाई के लिए जो सबसे पहली बहुत जरूरी बात है वो यह है कि हमारी सिलाई मसीन इसके सिलाई एकदम सही होने चाहिए और अगर इसमें कोई छोटी मोटी प्रोब्लम है तो आप इसे खुद भी ठीक कर सकते हैं क्योंकि काफे सारे सिलाई के चैनल है जिनमें मसीन को खोल कर ठीक करना बताया गया है आप उनमें से देख सकते हैं लेकिन अगर आप फिर भी मसीन ठीक नहीं कर पा रहे हैं तो आप किसी मेकैनिक से अपनी मसीन ठीक करा सकते हैं क्योंकि अगर हमारी मसीन की सिलाई अच्छी नहीं होगी यानि ठीक नहीं होगी तो हम चाहे कितने भी कोशिस करें हमारे कपड़े में बिल्कुल भी सफाई नहीं आएगी दूसरी important बात ये है कि जब भी आप किसी कपड़े की कटिंग करें उसके उपर प्रेस जरूर कर लें तो पहले हम इसके उपर अगर प्रेस करेंगे तो हम इसका मेजरमेंट सही से कर पाएंगे और हमारी सिलाई में भी बहुत ज्यादा सफाई आएगी तीसरी important बात ये है कि अगर आपका कपड़ा cotton का है या आपका कपड़ा lining वाला है और वो भी cotton का है तो उसे पहले wash जरूर कर लें Wash करने से मेरा मतलब केवल आप 2-3 बार उसको अच्छे से पानी में निकाल लें और उसको सुखा कर उसके उपर अच्छे से प्रेस कर लें तब उसकी cutting करें क्योंकि जो cotton के कपड़े होते हैं वो wash के बाद स्रिंक हो जाते हैं और अगर हम सिलाई करने के बाद उसको wash करते हैं तो हमारी fitting और कपड़ा खराब हो जाता है एक बहुत important बात यह है कि अगर आपके कपड़े में कान है यानि टेड़ा पन है तो पहले आप उसको सीधा कर लें तब उसकी cutting करें लेकिन बहुत सारे कपड़े ऐसे होते हैं जिनकी बुनाई में ही कान होती है यानि बुनाई ही उनकी तिर्शी होती है तो उनकी हम कितने कोशिस हो सके उतना से सीधा करें एक और जो बहुत important बात है वो यह है कि कम से कम हमारे जो सिलाई के समान है वो बिल्कुल सही होने चाही यानि जैसे हमारी कैची है वो ऐसी होने चाही जो कपड़ा सही से काट दे और हमारा जो inch tape है वो कहीं से तूटा हुआ या कटा फटा नहीं होना चाहिए नहीं तो हम सही से measurement नहीं कर पाएंगे कम से कम हमारे पास यह समान तो जरूर उने चाहिए जैसे inch tape, catchy, यह chalk और scale और अब मैं आपसे एक बहुत important बात share कर रहे हूं वो यह है कि आप सबसे पहले basic सीखे basic से मेरा मतलब यह है कि कैसे measurement लेते हैं कपड़े से या body से या किस size में कितना arm hole होना चाहिए, कितना solder होना चाहिए, या कैसे हम cutting करते हैं, कैसे किसी कपड़े को हम बनाते हैं, सबसे पहले हमें यह सीखना चाहिए और किसी neck में कितनी maximum या minimum लंबाई या चोड़ाई होनी चाहिए, यह सब हमें पता होना चाहिए, तभी हम किसी कपड़े की cutting कर सकते हैं और अगर आप beginner हैं, या आपको थोड़ी बहुत सिलाई आती हैं, तो आप पहले simple कपड़े सीलना सीखें, यानि design बनानी की बिल्कुल भी कोशिस न करें यानि जो design बिल्कुल लिजी हैं, पहले आप वो बनाई अगर आप किसी भी काम को अच्छे से सीखना चाहते हैं, तो उसमें तीन बाते बहुत ज़रूरी हैं, वो है लगन, मेहनत और पेसेंस और जब आप सिलाई करें, तो सिलाई में बिल्कुल भी जल्दबाजी न करें अगर आप beginner हैं, और आपको कोई design ऐसा है, कि जिसको आप सीधी machine से नहीं बना सकते, और आपको बनाने में मुश्किल हो रही हैं, तो उसके उपर पहले आप हाथ से कच्छा कर लें, फिर उसके उपर आप सिलाई लगाएं बेसक आपको पूरे कपड़े के उपर हाथ से कच्छा करके तब सिलाई लगानी पड़े, लेकिन आप जो भी कपड़ा बनाएं, सफाई से बनाएं, बेसक वो एक दिन के बजाए दो दिन में बनें या तीन दिन में बनें, लेकिन अच्छा बनना चाहिए जैसे आप किसी नेक की कटिंग कर रहे हैं तो आप किसी न्यूस पेपर बगैरा पर उसकी कटिंग जब तक करते रहे हैं जब तक आपको बिल्कुल अपने मन मुतापिक या बिल्कुल परफेक्ट उसकी कटिंग ना लगे और उनमें से जो cutting आपको बिल्कुल सही लग रही है उस cutting को आप भुक्रम के उपर रखकर निशान लगाईए और तब उसकी cutting करें जैसे आप fitting की सिलाई लगा रहे हैं या slips लगा रहे हैं या कुछ ऐसी सिलाई लगा रहे हैं जिसको लगाने में आपको थोड़ी मुश्किल हो रही है या आपको लगता है कि पता नहीं यह हमारी ठीक से हो पाएग या नहीं तो उसमें आप थोड़ी बड़ी सिलाई करके उस कहीं से क्रैक हो सकता है और जब आपको लगे कि आपके जो फिटिंग है वो बिल्कुल सही है और आपके मन मुताविक है यानि जैसे आप चाहते थे ऐसी है और आपके स्लिफ बिल्कुल सही तरीके से उसमें लग गई है तो आप उसके उपर फाइनल सिलाई लगा सकते हैं या और अगर आप सिलाई सीख रहे हैं, तो आप उमेशा सस्ता कपड़ा यूज करें, जिससे आपके थोड़े पैसे बच जाएंगे, और आप ये सिंपल वाली बुक्रम यूज करें, क्योंकि ये थोड़ी सस्ती होती है, इसलिए, लेकिन आप अगर अपना कोई कपड़ा बना स्पाव के बचिता नहीं, तो आप सिंपल वाली बुक्रम यूज करें, इसके दो बहुत बड़े रीजन है, सबसे पहला रीजन तो यह है कि पेस्टिंग वाली बुक्रम से बहुत ज्यादा फेलरी सियग आती है, और दूसरा रीजन यह है कि अगर हम स्पल वूक्रम बहुत जल्दी गंदी हो जाती है वो बहुत भारी चलने लगती है और हमें जल्दी जल्दी उसकी सफाई करने पड़ती है और हमारी मसीन कई बार सिलाई भी खराब देने लगती है और वैसे भी मेरा मानना है कि किसी भी कपड़े को जल्द बाजी में बना कर बार-बार उध से कच्च्चा करना पड़े अगर आपका कपड़ा अच्छा बनाएं और बिल्कुल सिंपल है तो देखने में वह बहुत अच्छा लगेगा बहुत अच्छा लुग देगा बेसक वfeld सिंपल है लेकिन अगर आपके कपड़े में सफाई नहीं है बेशक कपड़ा कितना भी महेंगा है डिजाइनर है तो आपका कपड़ा बिल्कुल भी अच्छा लुक नहीं देगा और एक बात मैं आज आपको अपनी experience से बता रही है जैसे आप कोई कपड़ा बना रहे है या कोई डिजाइन बना रहे है और वो आपके मन मुताबिक नहीं बनता है या अच्छा नहीं बनता है या आपका कोई डिजाइन खराब हो जाता है जैसे गले का या कहीं पर भी कुछ भी हो सकता है और आप उसको ठीक करते करते परेशान हो जाते हैं आप पूरा दिन उसमें लगा देते हैं आप माथा पच्ची करते रहते हैं उधेरते रहते हैं ठीक करते रहते हैं और एक वक्त ऐसा होता है कि आपका दिमाग बिल्कुल काम करना बंद कर देता है आपका दिम तक आपका मन नहीं करें कि आप अपना कपड़ा रख दें सारे ताम जाम को आप उठाकर रख दीजें टेंसन फिरियो कर और उसको एक दिन बाद या दो दिन बाद दुबारा से उठाकर ठीक करने की कोशिस किजें मैं दावे की साथ कह रही हूं कि आप बिल्कुल आसानी से अपने कपड़े को ठीक कर पाएंगे और बहुत जल्दी से आपको उसका हल मिल जाएगा और हो सकता है आप जैसा बनाना चाहते थे उससे भी कहीं ज्यादा बैटर कर पाएं क्योंकि हमारा जो दिमाग है हमारा जो सरीर है वो दुबारा से प्रिपेर हो जाता है और हम बिल जाएं नहीं बन पा रहा है तो मैं आपको बताना चाहते हूं कि हिम्मत मतारिये किवल लगन महनत और पेसेंस रखे आपको सफलता जरूर मिलेगी दुनिया में कोई भी काम ऐसा नहीं है जिसे इनसान करना चाहे तो कर नहीं सकता और अगर आप मेरे नेचर के बारे में जानना चाहते हैं तो ये बात मेरे नेचर में है कि मैं बहुत आसानी से हार नहीं मानती यानि जो काम मैं करना चाहते हूं वो मैं अपने जुनून से और अपने पेसेंस से उस काम को मैं करी लेती हूं मैं हमेशा सोचती हूं कि जब वो कर सकता है तो मैं क्यों नहीं और ये बात मैं आपको केवल इसलिए बता रही हूं ताकि आपको प्रेर ना मिले और हमेशा पोजेटिव सोचें ये मत सोचें कि ये कपड़ा हम नहीं बना सकते या ये डिजाइन हम नहीं बना सकते एक दिन वो आएगा जब आप खुछ से एक से बढ़कर एक डिजाइनर कपड़े बनाने लगोगे और आप दूसरे के लिए प्रेर ना बनोगे हम अपने एक्सपेरियंस और अपनी गलतियों से हमेशा कुछ अच्छा सीथते हैं उम्मीद करती हूं मेरी इन बातों से आपको काफी हेल्प मिलेगी आपको मोटिव आपकेशन मिलेगा और अंत में अल दा बेस्ट एंद गौद ब्लेस्ट थैंक यू